Hello guys, मेरा नाम है गगन एंड स्वागत है आपका allrightclasses में। आज जो है हम रीजनिंग के कुछ क्लासिफिकेशंस के क्वेश्चंस करेंगे। अक्सर एग्जाम में क्लासिफिकेशन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बच्चा कंफ्यूज रहता है कि इन क्वेश्चन को कैसे सोल्व किया जाए। तो चलिएगा शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से बेजोड़ संख्या का युग्म चुनिए। तो कैसे आप बताएंगे, देखिएगा बड़े ध्यान से इस क्वेश्चन को। अठहत्तर पिचासी सत्तावन छियासठ दस सत्रह तेईस तीस। तो कैसे करेंगे इसको, देखो ध्यान से। अठहत्तर पिचासी सत्तावन छियासठ दस सत्रह एंड फोर्थ पे आता है आपका तेईस और तीस। अभी इनके अंदर आपको देखो सिमिलरिटी देखनी है कि तीन किस तरीके से सिमिलर है और किस तरीके से डिफरेंट है। देखो ध्यान से, सबसे पहले आप इनके बीच का क्या करेंगे, गैप ढूंढ लेंगे कि इनके गैप का बीच का आखिर गैप कितना है। अठहत्तर में दो जोड़ दीजिए और दो और पाँच हो जाएंगे आपके सात, यानी कि अगर सात जोड़ देंगे तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, सात का गैप हो जाएगा। सत्तावन और छियासठ के बीच कितने का गैप है, दो और छः कितना होता है, आठ, तो इसके अंदर गैप कितने का है, आठ का गैप है। इसके अंदर गैप कितना है, तीन और छः होते हैं आपके नौ, तो इसके अंदर है नौ का गैप। दस और सात, इसके अंदर भी सात का गैप है, और तेईस और सात भी होते हैं आपके तीस। तो यानी कि आपका क्या हो जाएगा, आप देखेंगे कि सेकंड ऑप्शन में गैप कितने का आ रहा है, नौ का गैप आ रहा है। तो इस तरीके से आप इस को इन क्वेश्चन को टैकल करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। विषम शब्द बताना है आपको, फायरफॉक्स, क्रोम, स्नैपचैट या फिर सफारी। आप खुद से जो है वीडियो को पॉज कीजिएगा और एक बार खुद ही अपने मन में सोचिएगा कि इसका आंसर क्या होगा। थोड़ा टाइम लेना है आपको और फिर सोचना है कि इसका आंसर क्या होगा। देखो बड़ा सिंपल है। फायरफॉक्स क्या होता है, एक वेब ब्राउजर है जिसके अंदर आप सर्चिंग करते हैं। गूगल क्रोम क्या है, वो भी आपका एक सर्च इंजन है। स्नैपचैट की बात करेंगे हम तो स्नैपचैट क्या है, एक चैटिंग बॉक्स है, यानी कि एक चैटिंग टूल है जिसके अंदर आप चैटिंग करते हैं। जैसे फेसबुक मैसेंजर होता है, इस तरीके का आपका स्नैपचैट होता है। और सफारी भी क्या आया आपका एक, सफारी भी आपका एक इंजन है, गूगल इंजन, यानी कि सर्चिंग इंजन भी आप इसको बोल सकते हो। तो यानी कि क्या हो जाएगा, स्नैपचैट आपका डिफरेंट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। विषम शब्द को ज्ञात कीजिए। इक्कीस ग्यारह तैंतीस पंद्रह इकतीस सोलह और तैंतीस सत्रह। देखो ध्यान से, ग्यारह इक्कीस, दूसरे नंबर पर आता है आपका तैंतीस और पंद्रह, तीसरे नंबर पर आता है आपका इकतीस और सोलह, तैंतीस और सत्रह। बताना है आपको विषम संख्या कौन सी है। अभी देखो ध्यान से कैसे बता पाएंगे आप। सबसे पहले वही आप गैप चेक कर लीजिएगा इनके बीच का। ग्यारह और इक्कीस के बीच का गैप कितना होता है, दस हो जाएगा गैप। तैंतीस और पंद्रह के बीच का गैप कितना होता है, तेरह में से पाँच गए आठ, यानी कि अट्ठारह का गैप हो जाएगा। इकतीस और सोलह के बीच का गैप कितना होता है, ग्यारह में से छः गए पाँच, यानी कि पंद्रह का गैप हो जाएगा। तो यानी कि एक तरीके से गैप का तो ये क्वेश्चन बन नहीं रहा, यानी कि गैप तो क्या है सभी के डिफरेंट आ रहे हैं। अच्छा फिर मैं क्या कर सकता हूँ, गैप नहीं, आप दूसरे नंबर पर इनको ऐड करके देख लीजिएगा। जैसे दो इक्कीस होता है, ये इक्कीस और ग्यारह कितना होता है, एक और एक दो, दो और एक होता है आपका तीन। ऐसे पाँच और तीन होता है आपका आठ, तीन और एक होता है आपका चार, छः और एक होता है आपका सात, और एक और तीन होता है आपका सात। सात और तीन हो जाएगा आपका दस की जीरो हासिल एक, तीन और एक चार और एक पाँच। तो देखिएगा इसको बत्तीस, अड़तालीस, सैंतालीस और पचास, ये हमारे क्या आ गए, ये हमारे एक तरीके से विषम संख्या आ गई। ये हमारी सम संख्या है और ये आपकी विषम संख्या है। पर क्या इसके अंदर ये लॉजिक लग जाएगा? ये तो उचित सा लग नहीं रहा है। तो फिर इसके अंदर क्या कर सकते हैं हम, इसके अंदर क्या कर सकते हैं, इसके अंदर हम कर सकते हैं कि ग्यारह की मल्टीप्लाई कर देंगे, अगर ग्यारह दूनी बाईस माइनस एक कर देंगे, अच्छा पंद्रह दूनी तीस माइनस एक करेंगे तो बात नहीं बनेगी। तो यानी कि इसमें तो बात बनी नहीं। सोलह दूनी बत्तीस माइनस एक कर देंगे तो इसमें बात बन जाएगी। सत्रह दूनी चौंतीस माइनस एक कर देंगे तो इसका भी क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। I hope कि आपको क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बेजोड़ ज्ञात करना है, पीला, लाल, संतरा और नीला। देखो बड़े आसान तरीके से इस क्वेश्चन को आप कर सकते हैं। कैसे? पीला, लाल, संतरा एवं नीला। पीला, लाल और नीला क्या है आपके कलर हैं, जबकि संतरा आपका क्या है, एक फल के अंदर आता है। किसके अंदर आता है जी? फल के अंदर आता है आपका। उस शब्द का चयन कीजिए जो अन्य तीन से भिन्न है। रक्तक, पुतली, प्रमस्तिष्क और रेटिना। प्रमस्तिष्क किसको बोलते हैं? प्रमस्तिष्क आपका होता है सेरेब्रम, यानी कि जो एक दिमाग का पार्ट होता है, जबकि रेटिना, पुतली और रे क्या है, ये आपकी आईज के पार्ट्स हैं। क्या है? आपकी आंखों के पार्ट हैं। तो डिफरेंट क्या हो जाएगा आपका इनमें, प्रमस्तिष्क हो जाएगा आपका अलग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसने कहा है बेजोड़ बताना है नियोन, आर्गन, जस्ता, हीलियम। हीलियम क्या है आपकी एक गैस है जो कि आपके गुब्बारे वगैरह में भरी जाती है। जस्ता आपका एक मेटल है। आर्गन भी आपके क्या है, एक गैस है जो कि आपकी ट्यूबलाइट्स वगैरह में भरी जाती है। और नियोन भी क्या होता है, आपकी एक गैस है जो कि लैंप वगैरह में भरी जाती है। तो एक तरीके से नियोन, आर्गन Krypton, helium, xenon, radon, ये सारी की सारी आपकी क्या होती है, एक्रिया गैस होती है जो किसी के साथ रिएक्शन नहीं करती है। तो जस्ता क्या है आपका, एक मेटल है, धातु है, तो ये हो जाएगा आपका अलग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तेईस, अट्ठारह, तीस, बीस, बासठ और आठ, इक्कीस और नौ, ये आपको बताना है क्वेश्चन क्या होगा। तेईस, अट्ठारह, दूसरे नंबर पर आता है तीस और बीस, तीसरे नंबर पर आता है आपका बासठ और आठ, चौथे नंबर पर आता है आपका इक्कीस और नौ। देखो अगर आप इनके बीच का गैप देखोगे तो गैप में तो काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा आपको गैप दिखाई दे रहे हैं इसके बीच, तो गैप वाला तो यहाँ पे मुझे लग नहीं रहा पॉसिबल हो। तो आप क्या करो, इनको एक बार ऐड करके देख लो। जैसे तीस और बीस को ऐड करेंगे तो पचास आ जाएगा, बासठ और आठ को ऐड करेंगे तो आ जाएगा सत्तर, और जबकि इक्कीस और नौ को ऐड करेंगे तो तीस आ जाएगा, जबकि तेईस और अट्ठारह को ऐड करेंगे तो आठ और तीन हो जाएंगे आपके ग्यारह का एक हासिल एक, दो और एक तीन और एक चार, यानी कि इकतालीस हो जाएगा आपका। तो अभी आप देखेंगे कोमल कि इसके अंदर क्या है, दस से डिवाइड हो जाएगा, दस से डिवाइड हो जाएगा, बट ये क्या है, दस से डिवाइड नहीं हो पाएगा, तो आपका ये क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। बेजोड़ संख्या बतानी है आपको, अट्ठानवे, एक सौ तैंतीस, एक सौ छप्पन और एक सौ इकसठ में बतानी है क्या चीज़ आपकी अलग होगी। कैसे बताएंगे इसको, देखो ध्यान से। अट्ठानवे, एक सौ तैंतीस, एक सौ छप्पन, एक सौ इकसठ, तो आपको बताना है इनमें से डिफरेंट कौन सा है। अभी मैं देखो इसको देखूंगा मैं तो चौदह सत्ते होते हैं आपके अट्ठानवे, यानी कि ये आपका क्या होगा, सात से डिवाइड हो जाएगा। क्या ये भी सात से डिवाइड हो जाएगा? एक बार चेक करके देखो, सात एक हम सात और सात नीम होते हैं आपके तिरसठ, ये आपका सात से डिवाइड हो जाएगा। अच्छा, अगर इसकी भी मैं बात करूँ सात से डिवाइड हो जाएगा क्या, सात दूनी चौदह, एक और छः सोलह, तो ये तो सात से डिवाइड आपका नहीं होने का। तो इसको देखो एक सौ इकसठ को सात दूनी चौदह, दो और एक, सात तिया हो जाएंगे आपके इक्कीस, तो ये भी आपका क्या होगा, सात से डिवाइड हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, एक सौ छप्पन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। बेजोड़ का चयन करना है, heater, stove burner, microwave oven या फिर इंडक्शन कुकर। एक बार वीडियो को पॉज करो और इसको जो है खुद से दिमाग लगा के दो मिनट दो और फिर देखो इसको, क्या आपको इसका आंसर लग रहा है, पता नहीं लग रहा है। उसके बाद फिर आप वीडियो को ओपन करो। हीटर क्या है, हीटर से जो है गर्म होती हैं चीज़ें।
स्टोव बर्नर से भी क्या होती है, चीज़ें गर्म होती हैं। माइक्रोवेव ओवन का भी काम वही होता है और इंडक्शन कुकर का भी ये काम होता है। तो फिर इनके अंदर डिफरेंट क्या चीज़ होगी? डिफरेंट ये चीज़ होगी, हीटर भी आपका बिजली से चलता है, बर्नर, स्टोव बर्नर में आपका मिट्टी का तेल चलता है। किसका चलता है जी? केरोसिन ऑयल चलता है आपका। लेकिन माइक्रोवेव ओवन क्या है, वो भी आपका इलेक्ट्रिसिटी से चलता है। इंडक्शन कुकर भी आपका किससे चलता है? इलेक्ट्रिसिटी से चलता है। तो डिफरेंट क्या हो जाएगा आपका? स्टोव बर्नर हो जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। बेजोड़ का चयन करना है, क्या होगा? अभी देखो ध्यान से इस क्वेश्चन को। इक्कीस सौ सत्तानवे में अगर देख लूँगा तो इसको डायरेक्ट पहचान जाऊँगा कि ये तेरह की क्यूब है। किसकी क्यूब है जी? तेरह की क्यूब है। अच्छा तेरह सौ इकतीस की बात करूँगा तो ये ग्यारह की क्यूब दिखाई देगा। सात सौ उनतीस किसकी क्यूब है आपकी? नौ की क्यूब है। बट अगर आप 145 को देखोगे तो 145 किसी की क्यूब नहीं है, जबकि सात सौ उनतीस भी किसकी क्यूब है? नौ की क्यूब है आपकी सात सौ उनतीस। तो चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। चार सौ छियासी, पाँच सौ इकतीस, चार सौ बयालीस और छः सौ सत्ताईस। अगर मैं चार सौ छियासी की बात करूँगा तो क्या चार सौ छियासी किसी की क्यूब है? चार सौ छियासी किसी की क्यूब नहीं होती। चार सौ चौरासी बटे स्क्वायर होता है किसका? बाईस का स्क्वायर होता है चार सौ चौरासी। और उसके अंदर उसने क्या कर रखा है? दो ऐड कर रखा है। पाँच सौ इकतीस की बात करूँ तो पाँच सौ इकतीस किसकी स्क्वायर होता है? किसी का स्क्वायर नहीं होता, बट पाँच सौ इकतीस से मैं क्या करूँगा? दो कम कर दूँगा, पाँच सौ उनतीस स्क्वायर होता है। किसका होता है ये आपको बताना है। चार सौ बयालीस की बात करूँगा तो चार सौ बयालीस से एक कम करेंगे तो चार सौ इकतालीस, इक्कीस का स्क्वायर हो जाएगा। छः सौ सत्ताईस की बात करूँगा तो दो कम कर दोगे तो पच्चीस का स्क्वायर हो जाएगा। तो यानी कि एक तरीके से सबके अंदर स्क्वायर हो गए और दो ऐड हो रहे हैं। तो क्या होगा? चार सौ इकतालीस इक्कीस का स्क्वायर है और उसके अंदर दो ऐड होना चाहिए था, यानी कि क्या आना चाहिए था? चार सौ तिरालीस आना चाहिए था, बट ये आ रहा है आपका चार सौ बयालीस। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। बेजोड़ बताना है आपको क्या होगा। पैंसठ बावन छब्बीस सत्तानवे। तो अभी देखो आप तेरह से कट जाएगा पैंसठ, तेरह पंजे होते हैं आपके पैंसठ, बावन करोगे तो तेरह चौका होते हैं आपके बावन, छब्बीस भी कट जाएगा तेरह से, तेरह दूनी छब्बीस, और सत्तानवे किससे कटता है? सत्तानवे तो तेरह से नहीं कटता, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सत्तानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। नीचे दिए गए चार विकल्पों में से तीन किसी विशेष तरीके से संबंधित है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो दूसरों से भिन्न हो या विषम हो। बिल्ली, मेमना, बिल्ली का बच्चा या शावक। तो क्या होगा? ये सभी उसने बच्चे दे रखे हैं। क्या दे रखे हैं? मेमना भी बच्चा होता है बकरी का, बिल्ली का बच्चा होता है, शावक होता है, तो ये सारे क्या है, बच्चे होते हैं। जबकि बिल्ली क्या है, अपने आप में खुद एक प्राणी है, एकदम बच्चा नहीं है वो बिल्ली, ठीक है। तो बिल्ली आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Nine eight seven six eight seven six five five four three two seven six five three, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द का चयन कीजिए। कन्याकुमारी, विशाखापत्तनम, कोची, अमृतसर, इनके अंदर क्या डिफरेंट है? कन्याकुमारी ये आपका किस में पड़ता है, ये आपका साउथ में पड़ता है। विशाखापत्तनम भी आपका साउथ में है और कोची भी आपका, ये सभी क्या है एक तरीके से आपके तटीय राज्य हैं या तटीय शहर कह लो। जबकि अमृतसर आपका कहाँ पे पड़ता है, पंजाब में पड़ता है। अमृतसर आपका तटीय स्टेट में या तटीय शहरों में शामिल नहीं है। तो नेक्स्ट चलते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। इस्तानबुल, मापुतो, लंदन एवं पेरिस। देखो अगर आप देखोगे मापुतो, लंदन और पेरिस, ये सभी क्या है आपकी एक कैपिटल है, जबकि इस्तानबुल क्या है, एक शहर है। तो चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। अलग संख्या बतानी है आपको कौन सी होगी, 226, 256, 122 या फिर 170। आप देखेंगे अगर आपको स्क्वायर्स और क्यूब्स लर्न होंगी तो आप इस क्वेश्चन को बड़े आसान तरीके से कर लेंगे। मेरे को 256 इसको स्क्वायर दिखाई दे रहा है, किसका स्क्वायर होता है ये आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 256 हो जाएगा। बाकी और कोई भी आप देखेंगे तो कोई भी आपका स्क्वायर या वर्ग नहीं है किसी भी संख्या का, जबकि 256 एक वर्ग होता है, वो किस चीज़ का वर्ग होता है ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। चार संख्याएं दी हुई हैं, उसमें से आपको डिफरेंट बताना है। 157, 167, 177 या फिर 137, अलग बताना है इसके अंदर कौन सा है। चलिएगा वीडियो का आज इतनी रखते हैं, मिलते हैं कल फिर आपसे इसी समय। Thank you for watching this video.